पंक बिखे बसता रस में रस उरद को निसच सरशेरों ग्रीव लो नीर में धीर धरे इक पैर खरो थिर है रवहेरों आतप सीत सहे बरखा तप साधत या भिदी कूर घनेरों श्री हर राय के पाए समान ता पाए नकंज उपाए बतेरों धन गुरू हर राय साव जी महराज धन गुरू हर गुविन साव जी महराज दे पोत्रे सन आप दा अवतार माग सुदी तेरां सम्मत सोलां सो सतांसी जनमस्तान शीश मेल कीरदपुर जिल्ला रोपर्ट और आप दे पिता जी दाना सिरी बाबा गुरुदिता जी और माता निहाल कोर जी सी आप बड़े सील सुभाद है गुरू हर गुविन साव जी महराज जो युद लड़ दे रहे उस दे बकैद आप सेना दी कमान भी कर दे रहे सुर बीरता आप दे रोम रोम बीच सी पर आपने कोई युद नहीं लड़े है जगत नो एदसे हा कि युद लड़ना सड़ा मकसद नहीं युद सिर्फ बचाओ लई है इज़त बचानी देश बचाना संस्कृती बचानी एगल वकरी है कि सारी दुनियां दे मुलकान है इस महकमे दा नाम बचाओ महकमा रखे है डिफेंस लेकन घजब दी गल है अज तक ते हमले ही होंदे रहने है बचाओ नहीं सही में निया रिच बचाओ लई तोर तरीका अपनाया धन गुरू हर राय साब जी महराज ने बाइस सो अस्वार आप देनाल हर वक्त रहें देसन लेकन आपने भुलके भी किदरे योद नहीं कीता सता नाल शुरूतों ही गुरू घर देनी बढ़ी बाबर ने गुरू नानिक नो जेल दिच पा देता और जहांगीर ने गुरू अरजन देव जी महराज नो शहीद कर देता शा जहांगी खार खांदा सी क्योंके जो युद गुरू हर गुमिन साब जी महराज नाल लड़े गए ओ शा जहांदी पेजे हुए सूबेदार से और उस देए करेंदे उसे देए बंदे से ओ भी करीबन करीबन अंदरों चिड़े हो जाई सी लेकिन एक दफ़ा ऐसा होया कि शा जहांदा लड़का दारा जद बहुत बिमार प्या हकीमा ने तजवीज की थी हरना दी और खास तरांदियां लौंगा ओ सिरफ आप जी देही तोशे खाने सन उस वगत रहम दिल कौमलतादे मालक धन गुरु हर राय साब जी महराज ने ए वस्तुआ ए हरना ए विशेश लोंगा आपने दे दितियां हकीमा ने दवाई बनाई और दारा राजी हो गया इत्वा पता चल दा है कि अंद्रों दुश्मनी नहीं सी सता नाल सता धारिया नाल सता भी कुरीती नाल नफरत है क्योंके कुरीती नो अगर दूर ना कीता जाए तो राजनीत कुरीती धर्म नो ब्रश्ट कर दें दिए समाज नो ब्रश्ट कर दें दिए और इसे तरीके नाल मुलक नो खेरू खेरू कर दें दिए धन गुरू हर राय साब जी महराज ने थां थां थे विचर के भर्मन करके आपने एही संदेश उपदेश देता कि अंदर सबर रखना है और जो कुछ भी कोल है विशेष उसदी पर दरशनी नहीं करनी नुमाइश नहीं करनी अक्सर है साङसे होंद है कि मुनुख जो कुछ नहीं है वो अपने आपनों प्रगट करदा है और जो कुछ है उसते पढ़दे पांदा है सद्धकुर्ण ने कहा जो तू नहीं है वो तू प्रगट ना कर और जो कुछ तू है इसते पढ़दा भी ना पा क्यों हो पढ़देया पांदेया पांदेया तरी शक्ती तेरा समा जाया हो जगा और इस तरी के नाल प्रभूदी निगाज तू पखंडी होएगा इश्वर्दी द्रिष्टिच तू पखंडी होएगा पखंडी ना बन और जो तू नहीं हो प्रगट वी ना कर हंकारी वी ना बन पखंडी वी ना बन इस सद्गुर्दा मूल उपदेश सी एक दिन आपदे चर्णा दिच सिखाने बेंति कीती पादशा पाठ करें हम नित गुर्बानी अर्थ परमारत किछू ना जानी जो मारग गुर्षबद बता है सो हमते नहीं जात कमा है सहे असी अर्थ बोटते जान दे नहीं शेह गुर्बानी पड़ी जाने आ पड़ी जाने आ इदे नाल सानु की लाव होवेगा तां आप उस वकद चुप रहे गए प्रशन करता ने इस सोच लेया शैद सद्गुर्द जवाब नहीं देना चांदे यह जवाब है ही नहीं प्रशन करता भी सद्गुर्दे नाल चल पे बाहर सेर करनो नाल होर सिंग ने रस्ते दिच एक ऐसी डोली मिटी दी तुटी होई सी कड़ी जिस दिच घ्यो रखे आ गया सी और वो थिंदी सी और उसनों टुटे हाँ गालबन कई दिन हो गया से सद्गुर्द ने वो ठीकरियां देखियां जो थिंदीयां से प्रशन करता नो कें लगे रही चिकिनता ठीकरि माही तियों गुन रहें बाणी मन माही जिमें किसे वकत घ्यो रखे आ गया तावी चिकनाई इस ठीकरि नाल लगी होई है पामे घ्यो कड़ देता गया पामे घ्यो नहीं है ऐसे खो भावे अर्थ नहीं जान दे पर इतना भी ख्याल होए के गुरुबानी पढ़ रहे हैं प्रमातमा दी सौगात प्रमातमा दा अलहां उदे बचन पढ़ रहे हैं तो इतना भी जिड़ा ख्याल अंदर बनेगा एवी हिर्दे नो कॉमल करेगा एवी हिर्दे नो थिंदा करेगा एवी जो है गुर्वानी दा अपना असर ते परताब छोड़ेगा आप दे दो सहवजादे सन बाबा राम रह ते धन गुरु हर कृशन जी महराज जित्थे धन गुरु हर कृशन जी महराज बालक होंदे अवयावी संजमी, सुशील, दूर, द्रिशन उत्थे राम राय वी तरा तरा दी कलाद चने पुन सी बादशा ने सत्गुरानू दिल्ली जद सदेया ता आपने स्याना समझ के सूजवान ते दूर द्रश समझ के बाबे राम राय नु भेजेया बादशा करामातां वेखना चांदा सी शा जहां दी बिमारी तबाद और अंगजेब गदी ते बिरवाजमान हो चुके आसे और इसे रई सद्दा गुरु हर राय साब जी महराज नु आया राम राय नु और अंगजेब ने आखिया कुछ करामातां दिखा गुरुनानिक दे घर दिया करामातां की ने बड़ी सुनिये गल गुरुनानिक दी बहुत बड़ी महमा सुनिये गुरु अरजन देव जी दी तो कुछ करामातां दसो के ने शाही रोग दाव दे अधीन बाबा राम राय हो गए और इना ने नाम सिमर के बंदगी करके ते सद्गुर्दी हजूरी दिच रहे के जो शक्तिया प्रापत की थिया सन करामातां दे रूपच दिखानिया शुरू की थिया इतिहासकार लिखदे ने आपने बहत्तर करामातां दिखाई या और उगजेव दे मन थे बहुत वड़ा प्रभाव पया और उने सवादेच बकैदा बैठन ली एक कुरसी भी दिती लेकन मन देच एक एर्खा रखदा सी कि ए शक्तियां किदरे मेरी राज सता लई खत्रा ना हो जान ए शक्तियां किदरे गुरु अरजन देव जी महराज दा बदला ना लेन क्योंके गुरु अरजन देव जी महराज नो शहीद कीता गया ते गुरु अरजन देव जी महराज नो जेल दिच पाया गया ए एरखावी रखदा सी एक दिन औरंग जेब ने बाबे रामराय नुआ कहा कि गुरू गुरंज साब जी महराज दिच कुछ तोहीन आमीज अलफाज ने जैसे कि मिट्टी मुसल्मान की पेड़े पई कुमेहास एक दम राजनी तक रोब दे थले आके भेभी तोके रामराय ने कह देता बादशा सलामत मिट्टी मुसल्मान की नहीं है मिट्टी बेई मान की पेड़े पई कुमेहार ए बोल ज़द धन गुरू हर राज साब तक पहुँचे ता आपने मु लान तो इनकार कर देता ते सिक संगता नो वे हुकम नामे पेश देते रामराय नो कोई मु ना लावे इसने गुरुनान की दी बाणी नो बदले है उदी रूप रेखा नो बदले है उदी अर्थ भाव नो बदले है और ए राजनीती दे रोब थले आगया है ओ फकीर नहीं जो राजनीती दे रोब थले आगया है फकीर ते ओ है जिदे जेर असर राजनीती चले फकीर हो नहीं जो राजनीती दे जेर असर हो जाए ये ठीक है कि सता अपने आप देच बड़ी परबल शक्ती है पर उस विच धर्म ना ओवे, धर्म तो मुराद प्यार ना ओवे, सचाई ना ओवे, निर्वैरता ना ओवे, इनसाफ ना ओवे, दया ना ओवे, कॉमलता ना ओवे तो राजनीती ठोस पत्थर बन जा दिये और ठोस पत्थर लोगां दे सिर तोड़ दिये लोगांदा के चुमर कर दिये और ऐसा आज तक समू संसार दे चौंदा रहे है गुरु हर राइस साव जी महराज ने आखिर एक गद्धी धन गुरु हर कृषिन जी महराज नो बक्षिश की थी जिना दी आयो सिर्फ पंच साल दी सी राम राइनो चिड होनी कुदरती सी पिता दे इस फैसले तो बहुत आखे हुए बहुत आखे हुए भी ये मेरे नाल अन्याय हुए है ये मेरे नाल द्रो हुए है और बक्षिदा गुरु होन दावा की था पहले अरजी दिती और गजेब नो कि गुरु गद्धी मैं नो दिलाई जावे है कौन दसे राम राइनो गुरु गद्धी ते प्रभूदी तरफों मिले ओही गद्धी हों दी है ते जिस गद्धी नो राजा दिलावे एक बादशा दिलावे है ओ गद्धी धर्म दी गद्धी नहीं होएगी नेस्तो नाबूत कर लई राम राय नों तक्वियत देनी शुरू की थी। उसने बहुत बड़ियां जगीरां राम राय नों देतीयां ताके शक्ती शाली बने और एक भिरा पिराल लई तो खी बने और इस तरह गुर्गदी नश्ट हो गये। गुरू हर राय साब जी महराज दा सिख संगता दा बहुत वड़ा असर होया पजाब दियां सिख संगता ने राम राय तो मूँ मोड लेया लेकिन फिर भी बचियां कुछियां करामातां दे आसरे थे ये भोली भाले जनतानों लोकानों अपने काबू देच करदा रेया और केदे नाल अपने गुरू होन दा परचार भी करदा रेया साहिव श्री गुरू हर राय साब जी महराज संगता नो सुचेत कर दे रहे सावधान कर दे रहे गुर्वाणी नाल जोड दे रहे और गुर्वाणी दा परचार कर दे रहे अखिर नू कत्तक वदी नौ समत 1718 जोती जोत समाग है जित्थे आप जी दा अंतम संसकार होया गुर्वारा पाताल पुरी मौजूद है सिख रवयाद मताबक तमाम सिख जगदे फुल अस्तिया पाताल पुरी रिच प्रवाकीतिया जानियन ए अस्थान गुरू हर राय साब जी महराज दा अंतम अस्थान है झाल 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 झाल